आज हम बनाएँगे मल्टीग्रेन energy Bar जो न्यूट्रिएंट्स का पावर हाउस है। इसको आप पोस्ट जिम, प्री जिम खा सकते हैं, ऑफिस में snacks के रूप में खा सकते हैं, बच्चों को टिफिन में दे सकते हैं। आप इसको कभी भी खाइए, इसका बहुत फायदा है। इसके लिए हम लेंगे Deseeded Dates, जो कि हम लेंगे 1 Cup. मैं 1 Cup ये Deseeded Dates ले रही हूँ। इसको डालूँगी बाउल में और इसमें हम मिलाएँगे 1 Cup वाटर, 1 Cup पानी। इसको डालकर हम इसको 2 घंटे के लिए सोक कर कर रख देंगे या फिर इसको 2 से 4 मिनट तक माइक्रोवेव कर लेंगे। अब हम इसको रखेंगे साइड पे। एक पैन में लेंगे 1/4 कप चारों मगज, 1/4 cup pumpkin seeds, half cup बादाम, 1/4 कप कैश्यू और 1/4 कप हम लेंगे तिल। ये चारों मगज जो हैं ये 4 तरह के बीज होते हैं जो कि आपके दिमाग के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। ये जितने भी आपके ड्राई फ्रूट्स हैं इससे आपका जो है वो, अ, हार्ट बहुत हेल्दी रहता है, कोलेस्ट्रॉल कम हो जाता है, वेट कम हो जाता है, शुगर लेवल डाउन हो जाता है, आपका ब्लड प्रेशर भी डाउन हो जाता है क्योंकि ये सारे एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है। इन सबको हमने सेक कर मिक्सी में डालकर दरदरा पीस लेना है। इसको हमें 1 या 2 बार मिक्सी चलाएँगे तो हमने ऐसा दरदरा करके इसको साइड में रख देना है। अब हम स-, पैन में लेंगे फ्लैक्स सीड्स 1/4 का। जो फ्लैक्स सीड्स हैं वो बहुत ही काम की चीज है जिसको कि हमें, अ, बहुत अच्छा से खाना चाहिए क्योंकि इसमें omega 3 fatty acid होते हैं, fiber होता है, प्रोटीन होता है, फुल ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जिससे कि आपका हार्ट बहुत हेल्दी रहता है, कैंसर का रिस्क कम हो जाता है, डायबिटीज का रिस्क कम हो जाता है और तो और आपका वेट भी कम हो जाता है। जब आप इसको फ-, भूनेंगे तो ये थोड़ा सा बाहर फूट के निकलेंगे, तो इसके लिए आपको साइड पर ऐसे मैंने इसको कर लिया है ताकि ये बाहर फूट कर ना निकले। इसका खाने का फायदा तभी है जब आप इसको भून कर पीस कर खाएँ। तो इसको कई लोग कहते हैं बहुत गर्म है, पर हम बहुत कम मात्रा में खा रहे हैं। इसको मिक्सी में डालकर हमें रख देना है और इस हम पैन में डालेंगे दूसरी चीज जो है oats. Oats हम ले रहे हैं 1/4 Cup. Oats जो है आजकल आपको पता है बहुत फायदा है क्योंकि इससे आपका वेट कंट्रोल होता है, ब्लड प्रेशर कम होता है, कोलेस्ट्रॉल कम होता है, कैंसर नहीं होता, ब्लड शुगर कम हो जाती है और ये बहुत बड़ा इम्यूनिटी बूस्टर है क्योंकि फुल ऑफ एंटीऑक्सीडेंट है। इसको अच्छे से भूनकर हमें इसको जो जार में हमने फ्लैक्सीड डाले हैं उसी में मिला देना है और इसको अच्छे से पाउडर बनाकर पीस कर उसी रख लेना है और ड्राई फ्रूट जिसमें हमने डाले हैं उसी मिक्सचर में मिक्स कर देना है। अब हमारे जो ये dates हैं वो सोख हो गए हैं, अच्छे से उसको मिक्सी में पेस्ट बना लेना है और मैंने इसको पेस्ट बनाकर इसको हमने अब पैन में डालकर इसको अच्छे से हिलाना है जब तक कि इसका पानी सूख नहीं जाए। ये जो dates हैं ये मुस्लिम लोग अपना रोज़ा खोलने के लिए खाते हैं, पता है क्यों? क्योंकि इसको, इसमें इतने अच्छे न्यूट्रिएंट है जिससे कि पूरा दिन आपको भूख नहीं लगती और बहुत हेल्दी होते हैं, बॉवल मूवमेंट अच्छी रहती हैं, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, रिस्क, कैंसर का रिस्क कम हो जाता है और बहुत सारी डिजीज से लड़ने में हमें ये खजूर जो है वो हेल्प करता है। देखिए हिलाते हिलाते कैसे इसका पानी कम होना शुरू हो गया है, पानी सूख रहा है। तो अभी हमें इसको अच्छे से तब तक हिलाते जाना है जब तक कि आपको ये लगे कि इसका पानी पूरी तरीके से सूख गया है। तो आप जो ये खजूर है इसमें आप हनी भी मिला सकते हैं, पर ये मैं डायबिटीज़ पेशेंट के लिए बना रही हूँ इसीलिए मैं हनी नहीं ऐड कर रही हूँ। हनी ऐड करने से इसमें स्वीटनेस ज़्यादा आ जाएगी और हनी के अपने बहुत फ़ायदे हैं। अब ये देखिए पानी सूख गया है और इसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स जो है सारे ऐड करके इसमें मिलाकर मैंने रख दिए हैं और इसको मैंने सिम पे ही गैस रखी हुई है और इसको धीरे धीरे इसको हिलाते जाना है। ये थोड़ा सा सेमी सॉलिड सा रहेगा, पर इसको अच्छे से जब आप हिलाएँगे तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। धीरे धीरे जब आप मिक्स करना है, धीरे धीरे डालना है मिक्सचर ताकि आपको मिक्स करने में आसानी हो। देखिए अब मैं जैसे हिला रही हूँ तो बहुत अच्छे से मिक्स हो रहा है। अब हम इसमें डालेंगे coconut, desiccated coconut one fourth cup. Desiccated coconut जो होता है वो आपके बालों के लिए, स्किन के लिए, दिमाग के लिए बहुत अच्छा है। इसमें ये जो पूरा सब कुछ बहुत बढ़िया से हमने न्यूट्रिएंट्स ऐड कर दिए हैं। अब ये तैयार है आप जमाने के लिए। इसको हमें एक ग्रीस ट्रे में डालकर या किसी भी प्लेट में डालकर इसको अच्छे से अपना किसी कटोरी की हेल्प से या मैशर की हेल्प से इसको बराबर कर लेना है। और इसमें अब मैं मैं ऐड करूँगी वन फोर्थ कप ही किशमिश रेजिन्स। रेजिन्स डालकर इसको मैंने अच्छे से दबाकर जमा देना है। ये ऐसे ही आपको लग रहा होगा कि जम गया है, पर इसको हाफ एन आप आवर अगर आप फ्रिज में रखोगे तो ये बहुत बढ़िया से जम जाएगा। देखिए हाफ एन आवर हो गया है, कितने बढ़िया से हमारी चक्की जम गई है। और इसको अब आप किसी भी तरह से काट सकते हैं। मैं रोज की एक बार खाती हूँ, इसीलिए मैं इसको बार की तरह काटूँगी। आप इसके लड्डू भी बना सकते हैं, आप इसके छोटे छोटे पीसेस भी कर सकते हैं, आप अपनी रिक्वायर के मुताबिक जो भी चाहें कैसी भी शेप दे सकते हैं। देखिए कितनी सॉफ्ट, कितनी क्रंची जो है बार तैयार है। आप आप रुक के क्यों हैं, इसको बनाइए और अपने बच्चों और अपने सब लोगों की सेहत को ठीक रखिए और सबको खिलाइए।